हे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मेरा नाम है सचिन यादव और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे हैदराबाद और कर्नाटक का। तो दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि पिछले वीडियो में मैंने जो था आधुनिक भारत के इतिहास का परिचय दे दिया था bipin chandra के बुक का। तो वो वीडियो आप हमारे YouTube channel पर जाकर देख सकते हैं। अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में ये वीडियोज़ शेयर करिए ताकि हमारा और प्रोत्साहन बढ़े कि हम आपका हेल्प कर सकें और आपके लिए वीडियोज़ बना सकें। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हैदराबाद और कर्नाटक देखेंगे हम इस टॉपिक में। तो हैदराबाद से शुरुआत करते हैं। हैदराबाद की स्थापना जो थी वो 1724 में हैदराबाद राज्य की स्थापना करी थी निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ ने। किसने करी थी हैदराबाद की स्थापना? तो निजाम उल मुल्क आसफ जहाँ ने 1724 में हैदराबाद राज्य की स्थापना करी थी, ठीक है। और दोस्तों साथ ही में आप ये लेके चलिए 1724 में इसने स्थापना करी थी हैदराबाद राज्य की। चलो आगे बताता हूँ मैं। और इसने सैयद बंधुओं को गद्दी से हटाने में इसकी भी अहम भूमिका रही, ठीक है ना। और सैयद बंधु कौन थे? तो औरंगजेब के बाद के समय के नवाबों में उसका महत्वपूर्ण स्थान था। किसका महत्वपूर्ण स्थान था? तो निजामुल मुल्क है, है, आसफ जाह का, ठीक है ना। सैयद बंधुओं को गद्दी से हटाने में उसकी अहम भूमिका थी। क्लियर है ये यहाँ तक आपको? और उसको दक्कन के वायसराय का खिताब प्राप्त हुआ था, ठीक है ना। दक्कन का वायसराय का खिताब प्राप्त हुआ था किसको? तो आसफ जाह को, निजाम उल मुल्क तो मुल्क को, ठीक है ना। 1720 से लेकर 1722 तक उसने दक्कन में अपनी स्थिति मजबूत करी। 1720 में ही दोस्तों जो बाजीराव थे, ठीक है ना, पेशवा बने थे, ठीक है ना। बाजीराव मस्तानी आपने मूवी देखी होगी तो उसमें जो बाजीराव थे वो 1720 में ही पेशवा बने थे 20 साल की उम्र में। क्लियर यहाँ तक? तो 1720 से लेकर 1722 के बीच वो दक्कन दक्कन में जो थे वो अपनी स्थिति को मजबूत किया उन्होंने, ठीक है। वह 1722 से लेकर सत्रह सौ सत्रह सौ चौबीस तक साम्राज्य का वजीर रहे। क्लियर यहाँ तक? 1722 से लेकर 1724 तक साम्राज्य का वजीर रहा कौन? तो आसफ जाह निजाम उल मुल्क। क्लियर यहाँ तक? साम्राज्य का वजीर रहा, मगर वह जल्दी ही वजीर के काम से तंग आ गया था। वो सोचा यार क्या वजीर वजीर बना रखा है मेरे को, ठीक है। तो वो जल्दी ही वजीर के काम से तंग आ गया था। क्लियर यहाँ तक? वो जल्दी वजीर के काम से तंग आ गया था क्योंकि जो बादशाह था ना, बादशाह मोहम्मद, उसने ना मतलब वो उसको अपने तरीके से काम करने के लिए कहता था, तो वो जल्दी वजीर के काम से तंग आ गया था। तो उसने जो थी बादशाह की ना नाम मात्र की सत्ता को मतलब कि हथियाया था। छोड़ो, तो वो वजीर के काम से तंग आ गया था, इसलिए उसने दक्कन वापस जाने का अपना फैसला किया, ठीक है। सत्रह सौ बाईस से लेकर सत्रह सौ चौबीस तक वो वजीर रहा। वजीर के काम से वो तंग आ गया तो उसने क्या किया, तो दक्कन आने का उसने फैसला किया, ठीक है ना। जहाँ वह सही सलामत अपना आधिपत्य बनाए रखना चाहता था, जहाँ वह सही सलामत अपना राज्य जमाना चाहता था, ठीक है ना। यहाँ उसने हैदराबाद राज्य की स्थापना करी। कब करी हैदराबाद राज्य की स्थापना, मैंने अभी आपको ऊपर बताया था, तो कमेंट में बताइए मेरे को। तो उसने हैदराबाद राज्य राज्य की स्थापना करी और कठोरता पूर्वक हैदराबाद में उसने शासन किया, ठीक है ना। उसने केंद्रीय सरकार में अपनी स्वतंत्रता की खुलेआम घोषणा कभी नहीं करी। मतलब उसने केंद्रीय सरकार से जो मुगल थे, मुगल से उसने कभी नहीं कहा कि मैं स्वतंत्र रूप से काम कर रहा हूँ, लेकिन वो जो था वो स्वतंत्र रूप से काम करता था, ठीक है ना। दिल्ली की केंद्रीय सरकार से बिना पूछे वो लड़ाइयाँ लड़ता था, सुलहनामे किया करता था। क्योंकि देखो वैसे ये जो आ रहा है जो हमारा ये था आसफ जाह, ये है तो मुग़लों के अंडर, ठीक है ना, मुग़लों के नीचे काम कर रहा है, लेकिन इसने कभी भी मुग़लों से नीचे का नहीं सोचा। इसने हमेशा ये सोचा कि मैं तो स्वतंत्र हूँ, मैं स्वतंत्र रूप से काम कर रहा हूँ, ठीक है ना। मुग़लों से बिना पूछे इसने लड़ाइयाँ लड़ी खूब सारी, ठीक है, सुलहनामे करे और खिताबें बांटी, जागीरें और ओहदे लोगों को इसने दिए, ठीक है ना। उसने हिंदुओं के प्रति ना जो था वो सहनशीलता की नीति अपनाई थी, ठीक है। जो आसफ जाह था उसने हिंदुओं के प्रति सहनशीलता की नीति अपनाई थी। उदाहरण के लिए क्या है कि उस एक हिंदू पूरनचंद्र उसका दीवान था, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है ना। उसने दक्कन के मुगलों के नमूने पर जागीरदारी प्रथा चलाकर सुव्यवस्थित प्रशासन स्थापित कर अपनी सत्ता को मजबूत किया। क्लियर यहाँ तक। जागीर प्रथा क्या थी दोस्तों? तो किसी भूमि से लगान प्राप्त करने और उसके प्रशासन की जिम्मेदारी राज्य के किसी एक अधिकारी को दे दी जाती थी, तो उसको जागीर प्रथा कहा जाता था। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा जागीर प्रथा, ठीक है ना। जमींदारों को अपनी, उसने जमींदारों को अपनी सत्ता स्वीकार करने के लिए मजबूर किया था। किसने? तो आसफ जाह ने, ठीक है ना। शक्तिशाली मराठाओं को अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर रखा उसने, ठीक है ना। मराठाओं को अपने अधिकार क्षेत्र मतलब कि हैदर <clears throat> हैदराबाद से बाहर रखा था उसने। यहाँ तक आपको क्लियर है। और उसने राजस्व व्यवस्था को भ्रष्टाचार से मुक्त रखा, ठीक है ना। जो टैक्स सिस्टम था उसको भ्रष्टाचार से मुक्त रखा, ठीक है ना। कोई भी भ्रष्टाचार अगर उसके खिलाफ करता था तो वो उसका जो था उसको मार मार देता था, मरवा देता था। मगर 1748 में जब उसकी मृत्यु हो गई तो उसके मरने के बाद हैदराबाद फिर से जो था वो विघट विघटनकारी शक्तियों की ओर चला गया, फिर से विघटन की ओर चला गया। 1748 में उसकी मृत्यु के बाद हैदराबाद दोबारा से विघटन की ओर मुड़ा। तो ये था दोस्तों हैदराबाद। क्लियर है यहाँ तक आपको? I hope clear होगा। और अगला देखते हैं, तो अगला है हमारा कर्नाटका, ठीक है ना। जिस तरह जिस तरह हैदराबाद जो था वो दक्कन के क्षेत्र में आता था और दक्कन जो था वो आसफ जाह को दक्कन का निज़ाम बनाया, निज़ामुल मुल्क बनाया गया था आसफ जाह को। तो दक्कन मुग़ल का एक सूबा था, जो दक्कन था वो मुग़लों के अंडर था और मुग़लों ने ही आसफ जाह को वहाँ का वजीर बनाया था। क्लियर है यहाँ तक? सूबा था और इस तरह वह हैदराबाद के निज़ाम के अधिकार क्षेत्र में आता था। जो कर्नाटक है वो मुग़लों का एक सूबा था और ये हैदराबाद की तरह ही निज़ाम के क्षेत्र में आता था, जो कर्नाटका था। मगर वहाँ व्यवहार में जिस तरह निज़ाम दिल्ली की सरकार से स्वतंत्र हो गया था, जैसे देखो हमने ये देखा था इस वाले वीडियो में कि इस वाले पॉइंट में कि जो निज़ाम था वो केंद्र सरकार से मुक्त होकर स्वतंत्र रूप से काम कर रहा था। उसी तरह कर्नाटक का जो नवाब था ना वो भी हैदराबाद से मुक्त होकर, हैदराबाद के जो निज़ाम था उससे मुक्त होकर स्वतंत्र रूप से काम कर रहा था, ठीक है ना। तो कर्नाटक का जो नवाब था सूबेदार, नवाब सूबेदार था, उसका नाम था सादतुल्लाह खान। क्या नाम था उसका नाम? तो सादतुल्लाह खान, ये लिखा हुआ है। क्लियर दोस्तों? तो सादतुल्लाह खान जो था वो कर्नाटक का नवाब था और सूबेदार था। क्लियर है? तो उसने जो था जिस तरह जिस तरह जो था हैदराबाद का जो नवाब निज़ामुल मुल्क था वो केंद्रीय सत्ता को बस नाम मात्र का केंद्रीय सत्ता का बस नाम मात्र के अंडर काम कर रहा था। उसी तरह जो निज़ाम था कर्नाटक का कर्नाटक का सूबेदार था वो भी जो था हैदर हैदराबाद के आसफ जाह के अंडर बस नाम मात्र काम का काम कर रहा था, बाकी वो स्वतंत्र रूप से खुद काम कर रहा था। I hope कि क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है ना। तो कर्नाटक कर्नाटक का नवाब सूबेदार, जिसे कर्नाटक का नवाब भी कहा जाता है, अपने को दक्कन के नवाब के नियंत्रण से मुक्त करके अपने ओहदे को वंशानुगत बना चुका था। क्लियर है यहाँ तक? अंततः है कर्नाटक के नवाब जो था वो सादतुल्लाह खान, उसने अपने भतीजे को, ठीक है ना, जिसका नाम था दोस्त अली, ये रहा, ठीक है ना, उसने अपने भतीजे को जिसका नाम था दोस्त अली, उसको निज़ाम की मंजूरी के बिना ही, निज़ाम कौन? तो आसफ जाह, तो आसफ जाह के मंजूरी के बिना ही क्या किया, तो अपना उत्तराधिकारी बना दिया। तो आगे चल के 1740 के बाद कर्नाटक की जो स्थिति थी वो नवाब के लिए, मतलब कि जो देखो गद्दी के लिए तो लड़ाई होती रहती है, तो इसलिए 1740 में, ठीक है ना, जब सादत सादत उल्लाह खान की मृत्यु होती है 1732 में, तो 1740 में जाके जो है कर्नाटका था वो गद्दी को लेकर लड़ाई हुई, और जिसके वजह से जो व्यापारिक कंपनियां थीं, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां थीं, उन्होंने हैदराबाद में और कर्नाटका में अपना प्रत्यक्ष रूप से इन्विजन किया, ठीक है ना, आना शुरू कर दिया। तो ये था दोस्तों हैदराबाद और कर्नाटक के ऊपर एक छोटा सा कोशिश मेरा। तो आप बता सकते हैं वीडियो कैसी बनी, आपको हेल्प हुई कि नहीं हुई, और अगर आप वीडियो अपने ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करेंगे तो आपके लिए हम भविष्य में और भी ऐसे वीडियोज़ बनाते रहेंगे जिससे आपको आपके एग्ज़ाम के लिए मदद हो सके। क्लियर दोस्तों? तो ये बस आपके लिए एक छोटी सी कोशिश थी। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए, सुझाव के लिए कमेंट बॉक्स करिए। Thank you so much.